नमस्कार स्वागे थे आप सभी लोगों का एक बर फिर से आधनिक भारत के मौडरन इंडिया के उस दौर में जिसमें हम लोग यूरोपियों के आगमन से शुरुवात कर चुके थे 1857 की क्रांती का दौर देख चुके थे 1857 से लेकर 1885 तक का वो दौर जो भारत में आने वाले समय में परिवर्तन की बयार लेकर आने वाला है जो राजनेतिक तोर पर परिवर्तन की हवा और बयार ले रहा है उसमें कई सारे पॉलिटिकल इंस्टिउशन डिवलप हो रहे हैं जो कि कॉंग्रिस से पहले बने हैं जिन में बंबे प्रेसिडेंसी है जिन में कई सारे नाम में तो इन राजनेतिक गलियारों से गुजरते हुए अब भारत के लोगों का और कुछ ब्रिटिश लोगों का अपना मानना और सोचना है कि एक राजनेतिक दल होना चाहिए जिसके माद्यम से देश की जनता अपने बात पार्टी जिसे हम लोग इंडियन नेशनल कॉंग्रेस कहते हैं उसका जन्म हुआ है एक छोटी सी बात का ध्यान रखेगा इंडियन नेशनल कॉंग्रेस और आज के वरतमान जमाने के कॉंग्रेस को एक मत कर दीजेगा यह दोनों राजनेतिक दल अलग अलग है यह इंडिय कॉंग्रेस की बारें बात कर रहा है हम लोग इंडियन नेशनल कॉंग्रेस के बारें बात कर रहा है जिसने अपने डंपर एक समय के साथ लडाई शुरू कि देश को आजादी दिलाने का काम पूरा किया इस पार्टी को बनाने के विचार है वह कुछ भारतियों का भी है औ एकंग्रेज अधिकारी हैं नासिक के डिस्टिक मैजीस्टेट के पत से वो रिटायर हो गए है और अब उन्होंने जिम्मेदारी समझाली है एक नया काम करने की और वो काम होगा एक राजनितик गलियारे की राजनितिक पड़्री और एक राजनितिक पहलेंगे जैसे कलकत्ता है मद्रास है और बंबे तो ऐसे ही कुछ विचारों को ध्यान में रख कर हुम साब भी तह करते हैं कि हम पहले इन तीनों ही कोस्टल एरिया को कंसंट्रेट करते हैं सेंट्रलाइज करते हैं और यहीं से राजनेतिक पारी की शुरुवात करते हैं कलकत्ता उस वक्त हाइली पॉलिटिकल अवेर स्टेट लगातार बनता चला जा रहा है उसके अपने अपने कारण है एक तो अंग्रेजों का वहां पर आकर अपने आर्थि को राजनेतिक तंत्र का विक्सित करना जिससे जल्दी ही अंग्रेजों के खिलाफ भारतियों की विचारधारा का और अंग्रेजों के खिलाफ भारती तंत्र को एकट्टा होने का मौका मिल पाया 1857 के विद्रों की जो शुरुवात है वो ठीक गंगटिक वैले में भाव उसके लक्षन आपको बैरकपुर कलकत्ता जो की आपके एक सोतंता सेनानी बताये जाते हैं भारत की सोतंता संघर्ष के शुरुवात करने वाले जो शक्स बताये जाते हैं जिनने हम लोग मंगल पांडे के नाम पर जानते हैं तो यह इसकी भी शुरुवात आपको कल शुरुआत की जा रही है यह गलग बात है कि इंडियन नेशनल कॉंग्रेस का शुरुआती नाम इंडियन नेशनल कॉंग्रेस न होकर इसका शुरुआती नाम इंडियन नेशनल यूनियन है एलन अक्टोवियो हूम एवो हूम के द्वारा इस राजनेतिक दल का नाम रखा ग रहे हैं अलग-अलग इलाके के बड़े-बड़े राजनेतिक और समाज में अपना एक स्थान रखने वाले लोगों से मुलाकात करके इस पे पॉलिटिकल पार्टी जिसका उन्होंने संरचना किया है जिसका उन्होंने नाम दिया है उसकी शुरुवात करते भी दिखाई पड के लिए हिमालय परवत की चोटियों तक गए हैं वहाँ पर जाकर वहां के जो रिशी मुनी हैं उन्होंने मुलाकात की है उन्होंने जानने की कोशिशकी भारत के लोगों के बीच किस प्रकार की विचारधारा चल रही है और उसका बहुत बड़ा कारण है हमारे देश में अगर अपने धर्म को देखें, जो हमारा हिंदू धर्म है, अगर हम लोग उसकी चर्चा करें, तो हिंदू धर्म में जो रिशी मूनी है, उनका एक महत्तु है, उनका एक अपना स्तितु है, वो देश के अलग-अलग धार्मिक कारेक्रम में हिस्सा लेते हैं, अगर एक छोट के रिशी मुनी है जिनका प्रमुक तपस्वी इस्तल जो है वह हिमालय परवत है तो उन्होंने हिमालय परवत में रिशी मुनियों के साथ मिलकर ये विचार किया कि क्या सोच है भारतियों की अंग्रीजों के प्रती क्या वो सोच रखते हैं और कई ऐसी बाते हैं जो सिर्फ सिर्फ रिशी मुनी ही जान पाएं और रिशी मुनियो के द्वारा इस तरह के आंधुलन चलाए opportunities वही एक होटी चर्चा सन्यासी आंदुलन पर किया था तो सन्यासी आंधुलन में भी आपको जो सन्यासी शब्द दिखाई पढ़ लहा है वो भी कुछ न कुछ इसी प्रकार के रिशी मुनी ही है जो कि भारत को भारत के लोगों को बहुत सारी बाते बताने और माग दर्शन देने में सक्षम है इसलिए कहीं न कहीं उनका भी बड़ा एक महत्वपूर्ण योगदान है इस पॉलिटिकल पार्टी बनने में वो बात अलग है कि हमें किसी का नाम नहीं पता है वो बात अलग है कि वो रिशी मुनी कौन थे वो बात अलग है कि उन रिशी मुनियों से किस प्रास से मुलाकात हुई उन रिशी मुनियों ने ह्यूम साब को क्या बाते बताई इनके ब पढ़े लिखे और पढ़े निताओं से उनके मुलाकात हो रही है फिरोश्या महता है गोपाल कृष्ण गोखले हैं आपके दादा भाय नोरो जी हैं दिन्शा वाचाइदुल जी हैं कई बढ़े नाम सुरेंदाद बनर जी हैं डबलू सी बनर जी हैं बहुत बढ़े बढ़े थे इन सब को एक खटा करने इन सब को एक करने में एक बड़ा युगदान इनका दिखाई पड़ा है तो सफल रहें और अब इनोंने उस चीज़ को आगे बढ़ाना शुरू कर दिया और राजनेतिक का तोर पर एक सभा बुलाई है इनोंने हमारे हुम साहब ने और वो सभ भारत का वा Assembly कौन था था धीयान रखेगा जब कांग्रिस की स्थापना की जा रही है उस वक्ति से अपने लिये जितनी भी आर्थिक मदद कर सकते हैं वो कर भी रहें अब उनके क्या मंतव्वे हैं कि अंग्रेजों की साजिश है या शायद उनका अपना व्यक्तिगत सोच है यह क्या है इसके बारे में सही से बता पाना बड़ा मुश्किल है बड़ा विवाद है क्योंकि एकर हम लोग यंग इंडिया नाम की किताब की बात करें जिसे लाला लाच पत्राय साहब ने लिखा है तो उसमें तुन्हों ने कहा साब यह अंग्रेजों के द्वारा संचालित और अंग्रेजों के द्वारा बनाई गई एक ऐसी संस्था है जिसमें अंग्रेज अपनी संस्था अपने का साशन को बनाए और बचाए र बयान देते हैं कि Congress तो अंग्रेजों की बनाई हुई संस्था थी अंग्रेजों के द्वारा उसे बनवाया गया है कुछ भारतियों उसमें समर्थन किया है उनके अपने विचार है रजनी पामदत्य साहब ने जो कि एक बड़े तिहासकार है उन्होंने इस बात को अपने कित आपस के विवात के मुद्दे रहे हैं आपस के परिशानियों की बाते रही हैं हम लोगों को उन चक्करों में ज्यादा नहीं पढ़ना है क्योंकि वो पूछा नहीं जाएगा एक शब्द मैंने जरूर प्रयोग कर लिया है और वो किताब है आपकी यंग इंडिया तो एक स यंग इंडिया नाम के किताब के राइटर और ऑफ यंग इंडिया वाज लाला लाज पत्राए याद रखेगा मैं किताब की बात कर रहा हूं ठीक क्योंकि यंग इंडिया नाम का एक मैगजीन है एक पत्रिका भी है उस पत्रिका के जो संपादक है उस पत्रिका के जो मालि जी का है तो इस बात पर ध्यान रखिएगा तो कुछ ऐसी चीजें आपको दिखाई पड़ेंगे इसे सवाल पूछे जाते हैं इसलिए मैंने आपको यहां पर बता दिया रजनी पामदत्य को भी लेकर सवाल पूछा जा चुका है कि रजनी पामदत्य के किताब का नाम है पूना में कॉंग्रेस का जिसका पूरा नाम इंडियन निशनल यूनियन है याद रखेगा कॉंग्रेस का पूरा नाम इंडियन निशनल यूनियन है अब इस पॉलिटिकल पार्टी की एक राजनेतिक मिटिंग बुलाई गई है पूना में 1885 का साल है और करीब ही आपके नवंबर और उसी के असपास के दिन है अक्टूबर नवंबर के और इस दोरान एक समस्या का सामना करना पड़ रहा है और समस्या यह है कि उस जमाने में एक बीमारी फैल गई है जिसे हिंदी में हैजा अंग्रेजी में कॉलरा कहा जाता है कुछ किताबों में प्लेग लिखा हुआ है तो इससे परिशान होने की कताई कोई ज़रूरत नहीं है कि प्लेग है कि कॉलरा है हाँ आम तोर पर किताबों में विपिन चंद्रा जैसे बड़े इतिहासकार के द्वारा जो आदुनिक भारत के एक बड़े अच्छी लिखक बताए जाते हैं उनकी किताब पढ़ भी लोगों को जो हाँ पर इखटा हुए हैं हमारे ह्यूम साहब के नित्रित वो में तो उन लोगों को उस जगे को छोड़ने की बात कहीं कि आप भाई स्वास्त कारणों की वज़ह से इस जगे को छोड़ दें तो ठीक है माना गया उस बात को प्रशाशन का सायोग करते उसका दायरा उसका सीमा उसकी बांडरी बहुत बड़ी थी आज कल के दौर में वो एक शहर है वो बात अलग है कि भारत की अध्योगी का रासधानी है और भारत का एक ऐसा शहर है जो की सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला शहर बताया जाता है तो करीब 200 किलिमेटर दूर पूरा से 200 किलिमेटर दूर जो जगे है जिसे बॉम्बे कहा जा रहा है वहाँ पर एक कॉलेज है जहां पर इन सब को इखटा किया गया और यहां पर एक मेटिंग की गई तो आप से सवाल पूछा जाएगा कॉंग्रेस के संस्थापक का नाम बता है यह फाउंडर और शब्द लिखे हुए हैं तो ध्यान रखेगा उसमें फाउंडर का नाम लिखा हुआ है ए ओ हिउम एलन ओक्टोवी ओ हिउम नाम याद रखेगा और एक चीज़ और याद रखेगा यह आजीवन यानि कि 1886 से लेकर 1906 तक का जो साल रहेगा जब प्रॉक्सिमेट 20 येर्स क महासचिफ के पद पर रहने वाले व्यक्ति का नाम बताईए तो ध्यान रखेगा वो व्यक्ति हैं आपके एओ हुँम ठीक है फाउंडर फादर अफ कॉंग्रेस एओ हुम जनरल सेकेटरी अफ कॉंग्रेस एओ हुम क्योंकि कुछ समय के लिए महासचिफ का पद जो है वो उस पद पर थे लेकिन जल्दी उन्होंने वो पद छोड़ दिया था वो क्यों छोड़ा तो हम लोग चर्चा करें वो हम आपको बताएंगे तो ह्यूम साहब उस वक्त आपके कॉंग्रेस के संस्थापक सदस्य हैं और लॉड डफरिन उस वक्त के वाइसरों हैं जो भारत क सबसे बड़ा प्रशाशनी का दिकारी है तो कॉंग्रेस की मिटिंग के लिए भी लोग चले गए हैं बॉम्बे में एक जगह है जिसका नाम पूरा अगर पढ़ें तो देखें आपके स्क्रीन पर लिखा हुआ है गोकुल दास तेजपाल संस्कृत महा विद्याले यानी ग जिहास में गवालिया टैंक फिल्ड के नाम पर जाना जाता है जब हम लोग आगे की क्लास जारी रखेंगे तो वहाँ पर हम लोग गवालिया टैंक फिल्ड क्यों पर सिद्ध है क्यों पर फेमस है इसकी भी चर्चा करें बड़ा योगदान है कॉंग्रेस का इस मैदान से वड़ा लगाव हैं कॉंग्रेस का उसमाने की कॉंग्रेस की बात कर रहे हैं और कॉंग्रेस का इस मैदान से अपनाए का एक नहीं दो महत्वण जबरजस्त युगदान है देश की राजनीती में एक तो कॉंग्रेस जैसी संस्था का जन्म इसी मैदान के स्कूल वाले पार्ट में हो रहा है जिसका नाम यह है सवाल पूछा जाएगा आप से किसा पहला कॉंग्रेस का दिवेशन कहा हुआ तो आप याद रखेगा वो जगह थी गोकुल दास तेजपाल संस्कृत महाविद्याले पूछा जाएगा किस यर या किस डेट में हुआ तो वो डेट था 28 दिसंबर 28 से 31 दिसंबर के बीच हुआ है तो 28 दिसंबर 1850 ये कॉंग्रेस के फॉर्मेशन का डे है ये कॉंग्रेस के सथापना का दिन है इस दिन कॉंग्रेस के स्थापना हो रही है और कॉंग्रेस के अपनी पहली बैठक भी हो रहे है इसी पहली बैठक में यही पर यूनियन जब हूम सहाब ने अपना आपके क्या हो सकते हैं कोई और नाम यह कैसा आप मतलब सभी लोगों के समने प्रस्ताव रखा गया तो दादा भाई नौरो जी Grand Old Man of Congress Grand Old Man of India अगर इंडिया बोले तो ज्यादा बहतर है Grand Old Man of India भाया भारत के जो वयो वरिद्ध हैं जिने हम लोग दादा भाय नौरो जी के नाम पर जानते हैं उन्होंने अपनी बात को रखा कि साब मैं चाहता हूँ कि यूनियन शब्द की जगे पर कॉंग्रेश शब्द का प्रियोग किया जाए उन्होंने अपना तर्क दिया है और तर्क में उन्होंने बताया कि साब जिस एक राजनेतिक दल को आप बनाने की चेस्टा रखते हैं आप कोशिश कर रहे हैं आप आकांग्षा करते हैं इस राजनेतिक दल को बनाने का तो इस राजनेतिक दल को बनाने का पीछे जो मंतव्य है जो उद्देश है जो मोटो है वो भारतिये लोगों को politically aware करना है राजनेतिक तोर पर उन्हें एकत्र करना है और आने वाले समय में राजनेतिक कोई ऐसी बड़ी गरबड़ी जो 1857 की करांती में हो चुकी थी ऐसा कुछ न होने पाए इसलिए ये सारी कवायद हो रही है अंसर हां में मिला तो अब हमारे दादा भाई नौरोजी ने का तो फिर definitely इसका नाम आप Congress रखें जो Congress शब्द है ये आपके भारत का और इंग्लैंड का शब्द नहीं है ये आपका North America से लिया गया शब्द है North America में Congress शब्द का जो मतलब होता था वो मतलब होता था लोगों का समू जिसे आप गुरुप कह लीजिए जिसे आप मॉब कह लीजिए देखें मॉब गुरुप इन दोनों में मॉब में तो खेर मॉब का कोई नियम नहीं होता कोई धर्म नहीं होता तो मॉब मत बोलिएगा समू है जिसका अपना एक उद्देश्य है ऐसा समू जिसका अपना एक उद्देश्य है ऐसा समू जो अपने उद्देश्यों के प्राप्ति के लिए अपने जन्म की शुरुवात कर रहा है इसल लीडर्शिप दिया है और उनमें से एक नाम आता है जोर्ज वाशिंग्टन का जो सबसे ज़्यादा प्रसिद और सर्वमान नेता के तोर पर है अमेरिकन रेवलूशन के और वो आगे चलकर अमेरिका की रास्ट पती बने तो अमेरिका के जो संसत बनाई गई वो उन्होंने वहाँ के इसी शब्दावली को प्रियोग करते हुए अमेरिकन पार्लियमेंट का नाम जो है वो कॉंग्रेस रख दिया तो ध्यान रखेगा अमेरिका की संसत को क्या बोला जाता है तो पार्लियमेंट बोल दिया कॉंग्रेस बोला जाता है पार्लियमेंट अफ अमेरिका न रखा गया है और सम्मिलन के लोगों के द्वारा और नियूम सहाब के द्वारा इस एक नाम के प्रस्ताव को स्विकार कर लिया गया तो अब कुल मिलाकर कॉंगरेस का नाम आ गया इंडियन निशनल कॉंगरेस इस अदिवेशन में जो ध्यक्षता सम्हालने की जिम्मेदारी दी गई है वह द्यक्षता दी गई है डबलू सी बनरजी को व्योमेश चंद्र बनरजी सहाब को यह द्यक्षता सोपी गई है अब एक जोटा से सवाल हम पूछ लेते हैं और सवाल ये कि अच्छा अभी नहीं पूछेंगे बाद में पूछेंगे एक दो और सत्र पे बाकी तो आप जानने लेंगे यह शब्द मैंने सिर्फ इसले लिखा है व्यूमेश शब्द मैंने इसले लिखा है ताकि कुछ जगहों पर कुछ किताबों में गलती से जो नाम लिख गया है वो नाम कुछ ऐसा लिखा हुआ है इंग्लिश में यू डॉट सी बनर्जी लिखा हुआ है थीक है ना मैं हड जाता हूँ स्क्रीन से तो आप लोगों को साफ साफ दिखाई पड़ेगा तो वो नाम यू सी बनर्जी लिखा हुआ है और यू सी बनर्जी का फुल फॉर्म भी लिख दिया गया है उमेश चंद्र थीक है ना थोड़ा सापको ध्यान रखना ये मिस्प्रिंटिंग का पार्ट ये गलती से चप गया है इंटेंशनली गलत नहीं किया गया है ये गलती से चप गया है तो गलती से जो चप गई बाते हैं उसे हम लोग सुधार लेते हैं तो ध्यान रखिएगा उनका जो उमेश पंदर बनर जी जो नीचे की उर है जो अंडरलाइन मैंने कर दिया यह उनका रियल नहीं है ठीक है ना उमेश शब्ध आपको कई किताबों में पढ़ने को मिलेगा जैसे आप उनकी किताब लें शुकला साब की आरल शुकला साब की लें किताब तो उसमें भी आपको गलती से हुमेश यह गलती है इंटेंशली किसी ने नहीं चापा है ठीक है ना इसलिए किसी को दोश मत दीजिएगा कि गलत चाप दिया यह कर दिया वो कर दिया यह गलतीया है जो हो जाती है इसलिए इनमें किसी को दोश मत दीजिएगा यह जान QC Banarji याद रखेगा व्योमेश चंद्रबनर जी उनका नाम था, इस पहले अदिवेशन में हिस्सा लेने वाले लोगों की संख्या, सदस्यता लेने वाले लोगों की जो संख्या है, वो 72 है, क्योंकि भीड में यानि जो आने वाले लोगों की संख्या है, वो तो 100 थी, 100 प्लूसी बनर जी साब तो कहरत द्यक्ष ही हैं, दादा भैनोरो जी हैं, फिरोशा महता हैं, बहुत बड़े बले नाम हैं, तो ये लोग हैं, हाँ, सूरे नाद बनर जी ने भी कॉंग्रेस से कोई रिष्टेदारी नहीं की है, वो अपने इंडियन एसोसियेशन के साथ अलग हैं, वो बात अलग है कि आगे चलकर उन्हें भी इस ओर आने के लिए बुलाया जाएगा, और वो शामिल भी होंगे, इसमें कोई दोर आए नहीं, लेकिन अभी फिलहाल इस अदिवेशन तक वो अलग हैं, तो कुल मिलाकर पहला अदिवेशन हुआ, 72 लोगों ने हिस्सा ल ठीक है न, फिर मैं आपको बता दे रहाँ दुबारा से, कि यहाँ पर जो आए हुए लोग थे, उनकी संख्या तो 100 है, सदसिता गरहन वाले करने वाले लोगों की जो संख्या दिखाई पड़ती है, वो आपकी 72 है, ठीक, तो यह कॉंग्रेस बन गई, कॉंग्रेस की शुर करेंगे, वार्षी का दिवेशन करेंगे, हाँ, यह भी किया गया कि वार्षी का दिवेशन जो होगा, वो किसी एक जगह पर नहीं होगा, वो बदल बदल कर होगा, जैसे, अभी पहला कॉंफरेंच जो हुआ, जो बंबे में हुआ है, तो अगला जो दिवेशन होगा, उसक बात कहीं और होगा उसके बात कहीं और होगा तो कॉंग्रेस के यह दिवेशन अलग अलग जगहों पर होते रहेंगे एरली कॉंफरेंस अधिवेशन होगे जिनकी डेट भी डिसाइड कर दी गई है 26 से लेकर 31 दिसंबर के बीच में इना दिवेशन का संचालन किया जाएगा तो यह सारी बाते होई तो कुल मिलाकर कॉंग्रेस के दिवेशन की बात हो गई कॉंग्रेस को आगे चलाने की बात हो गई और अब अगले साल की मीटिंग कलकत्ता में की जाएगी यह तैकिया जा चुका है तो अगले साल की जो दूसरी मीटिंग हो रही है कॉंग्रेस का जो सेकंड कॉंफरेंस है वो जो हो रहा है वो आपका होने वाला है कलकत्ता में तो प्रकत्ता में पहुच गए हैं सब लोग तो इस अधिवेशन का अध्यक्ष किसे चुना जाए एक सवाल यह आ रहा है तो अब अध्यक्ष का नाम किसे लिया जाए तो सिनियाटी और नौलेज वाइस यानि बुद्धिमत्ता के तौर पर विद्वत्ता के तौर पर और सिनिय के तौर पर नाम आ रहा है दादा भाय नौरोजी का समस्या यह फस रही है कि दादा भाय नौरोजी अध्यक्ष बने कैसे क्योंकि दादा भाय नौरोजी इस वक्त कॉंग्रेस के महा सचिव हैं और इंडियन नेशनल कॉंग्रेस 1947 तक कॉंग्रेस की एक परंपरा रही है मै मैं बार-बार कह रहा हूँ कि ये दूसरी कॉंग्रेस है पुरानी कॉंग्रेस है नई वाली कॉंग्रेस है इसका कोई भी ताल मिल नहीं है तो इसको मत जोड़िएगा वह एक अलग बात है कि एक दो उस दल के परिवार के सदस्य के लोगों ने आगे चल कर चला दिया संस्ता चलाई तो बात दूसरी है लेकिन वो Congress ये नहीं है तो कुल मिलाकर अध्यक्ष कौन बने तो दादा भाय नौरोजी को अध्यक्ष के तोर पर सब लोग ने अपना नाम दिया और दादा भाय नौरोजी को अध्यक्ष बनाया जाए एक व्यक्ति एक पद का concept है तो दादा भाय महासचिव का पद है उससे उनको मुक्ति दे दी गई और अब वो अध्यक्ष नामित कर दिये गए तो अब महासचिव का पद जो है एलन अक्टोवियो हूम ने उठाया 1886 से लेगर अगले 20 साल तक 1906 तक वो Congress के महासचिव रहेंगे उसके बाद चुकिए वो बुढ़े हो कोई बहुत ज़्यादा बाते नहीं हुई है लेकिन हाँ एक खास बात हुई कि इस वक्त आपके जो वाइसराय अफ इंडिया है जिने हम लोग लॉड डफरेन के नाम पर जानते हैं उन्होंने Congress में आने वाले जो Members हैं उनको अपनी और से डिनर करवाया है जिसे उध्यान भोज का नाम दिया जाता है देखे पहले अदिवेशन के अगर बात करें तो वहाँ पर कुल लोगों की संख्या 72 थी हम लोग ने भी दिखा भी था अपनी पीपिटी में वो लिखा भी हुआ था तो 72 लोग थे लेकिन इस बार तक आते याते ये लोगों की संख्या बढ़ प्रतिष्ठा ये दोनों बढ़ना है और करीब करीब 434 के आसपास सेकेंड कॉन्फरेंस में आते याते 434 लोग हैं जो कॉंग्रेस के मेंबर बन चुके हैं देखे का लंबी छलांग है अपने जमाने के हिसाब से ठीक तो एक लंबी छलांग लगाई है कॉंग्रेस ने करी सवा 400 साले 400 लोग के आसपास उनके सदस्से बन चुके हैं यानि नाम प्रतिष्ठा ये दोनों बढ़ना है लोगों का जुकाव और जुडाव भी बढ़ना है 1886 तक आते आते इंडियन एसोसियेशन के एक बढ़ी नेता जिने हम लोग S.N.Banerji कहते हैं उनको कहीं न कहीं कि अब कॉंग्रेस की ओर लाने की तैयारी हो रही है हाँ इस कॉंग्रेस के सदस्से के तौर पर तो नहीं लेकिन हाँ वो इस अदिवेशन में व्यक्तिगत तौर पर आये भी हैं और कुछ दिर रुपकर वो चले भी गए लेकिन अब हाँ उनका जुकाव जरूर बढ़ ल इंडिया तो उन्होंने इस पूरे चरित्र को निभाया भी है उन्होंने कॉंग्रेस को बनाने उसको बढ़ा करने सीचने उस पौधे को लगाने से लेकर उसको बढ़ा करने तक सारा काम किया है तो बहुत बढ़ा यूगदान रहा है कॉंग्रेस का जो तीसरा अदिवेश अबाना है और कॉंग्रस का तीसरा अधिवेशन का जगे डिसाइड किया जा चुका है जो कि मद्रास में होने वाला है जिसे आजकल आप लोग तमिल नाडू और उसके आसपास की जो इलाके पड़ते उनकी बात करते हैं वो जमाने में उसे मद्रास प्रेसिदेंसी कहा जाता समस्य फसर है कि अध्यक्ष कौन बनेगा अध्यक्ष किसे बनाया जाए नाम बड़े बड़े हैं फिरोशा महता का भी नाम है और और दिन्शावाचाई दूल जी हैं बहु सारे नाम हैं समस्य यह आरी कि अध्यक्ष बनाया किसी जाए इसी बीच एक मैंने का नहीं कुछ और भी घट रही हैं आजकल के वर्तमान पाकिस्तान और बंगलादेश जो यह मुस्लिम डॉमिनिटिंग एरिया है यहां पर कुछ लोग कॉंग्रेस के मुखालफत करते हुए एक अजीबो गरीब सा स्टेटमेंट और एक अजीबो गरीब से बयान बाजी करने लगे हैं औ काई कंजर्विटिव मुस्लिम के द्वारा काउंटर करने की कुशिश की गई कि कॉंग्रेस जो है यह आपके धर्म विशेश पार्टी है यह हिंदूओं की पार्टी है और अंग्रेजों ने इसका बड़ा अच्छा खासा समर्थन दे रखा हुआ है तो कुछ को रोकने के लिए सब लोगों ने बड़ा फैसला लिया और सीनियर्स के बीच में से एक जूनियर जो आगे चलकर बड़े निता बनेंगे बाद दूसरी है लेकिन अभी वो थोड़े छोटे निता है उनका दूसरी पाइदान में नाम आता है वो नाम है बद्रुदीन अध्यक्ष बनाया गया यह जवाब धा उन conservative Muslims को उन लोगों को जो कि Congress के main theme को मुख्य बातों को समझने की जगे पर इसे एक धर्म का रंग देने की कोशिश कर रहे हैं तो बद्रुदीन तयब जी को इन सारी बातों का जवाब देने के लिए अध्यक्ष बना दिया गया अ that was बद्रुदीन तयब जी ठीक याद रखेगा इस बात को अब हम आप एक सवाल यहां पर पूछेंगे जो हम पहले पूछने जा रहे थे पिर मैंने आपसे का था कि मैं कुछ दिर बात पूछूंगा तो सवाल बाता है कि Congress के पहले Hindu अध्यक्ष का नाम बताईए फर्स्ट के पहले तीन अध्यक्ष में कोई भी Hindu अध्यक्ष बना ही नहीं था कोई भी Hindu अध्यक्ष नहीं बना अब जब बात आई रही है तो उस वक्त भी जवाब दिया हो गया हो मैं भी आपको बता रहा हूं W.C. बनर जी जैसा नाम से लग रहा है यह Hindu नहीं है इन्होंने Hindu धर्म को त्याग कर Christianity को एडॉप्ट कर लिया था तो जिस वक्त को Congress के अध्यक्ष बने 1885 वाले साल में तो वो Hindu नहीं थे बलकि वो Christian थे बंगॉली है बंगॉली मतलब बंगाल का रहने वाला उससे मतलब नहीं है उसके चक्र में मत पढ़िएगा बंगॉली बंगॉली तो Muslim भी है बंगाली Christian भी है बंगॉली Hindu भी है बंगाल में जो रहेगा बंगाली पंजाब में जो रहेगा पंजाबी जो मरास्ट्रा में रहेगा वो मराठी वहाँ पे धर्म से कोई मतलब नहीं है यह छेत्र है छेत्र के हिसाब से इनकी बात ही की जा रही है तो जो पहला अध्यक्ष है वो आपका एक Christian है दूसरे अध्यक्ष दादा भाय नौरो जी भी Hindu नहीं है वो Zoristian परसन है तो जो एक आरोप लग रहा था वो गलत आरोप लग रहा था वो बात अलग रही कि उन आरोपों को और भविश्य में ऐसा नहो इसलिए पहले इस बात को दबाने की कोशिश की गई और हमारे बद्रुदीन तयब जी को कॉंग्रेस का अध्यक्ष नामित कर दिया गया जो कि पहले मुसलिम अध्यक्ष बता दिये जाते हैं अब ये परंपरा जैसे कॉंग्रेस में कह रहा हूं बार बार चलती चली जा रही है कुछ लोग इसके समर्थन में भी है कुछ जगे हुआ ये कि अब तक आते आते अंग्रेजों के द्वारा अब कुछ लोग कहते हैं दिखावा है अंग्रेजी प्रशाशन दिखावे के तौर पर काम कर रही थी अधिवेशन के लिए जगे नहीं दी जा रही थी तो एक राजा दर्भंगा है राजा दर्भंगा गया कि आप अपने अधिवेशन को पूरा करिए तो कॉंग्रेस का जो चौथा अधिवेशन 1888 के साल में हुआ लोथर काउंसिल जो प्लेस अलहबाद में है वहाँ पर हुआ इस अधिवेशन के अध्यक्षेक अंग्रेज बने जिने हम लोग जॉर्ज यूल के नाम पर जानत कि थी वह 434 से बढ़कर करीब 600 के ऊपर जा चुकी है यानि लगातार कॉंग्रेस का दाइरा कॉंग्रेस का छेत्र बढ़ता चला जा रहा है और कॉंग्रेस के हर साल होने वाले अधिवेशन देखिए 1885 से लेकर 1947 तक कॉंग्रेस के लगातार अधिवेशन हुए हैं ठीक कुछ अलग अलग बाते हुई है जैसे हम लोग 1889 के अधिवेशन की बात करें जो बॉम्बे में हो रहा है ठीक अगले साल वाला जिसे विलियम बेडर मर्न सहाब के द्वारा नित्रित्व दिया जा रहा है इसमें पहली बार महिलाओं को भी शामिल किया जा रहा है ठीक तो प्रमुक सत्र हैं उन पर हम लोग चर्चा करेंगे उन पर होने वाले कुछ प्रमुक बातों पर भी बात किया जाएगा फिलाल आज के लिए इतना ही रखते हैं चौथा दिवेशन इलहाबाद में हुआ है जोर्ज यूल ने किया है और ये पहले अंग्रेश थे जिनोंने इस अधिवेशन की अध्यक्षता की है ठीक यह आप लोगोंने पढ़ लिया होगा याद कर लीजेगा कॉंग्रेश के अगले सत्र में अगली मुलाकात करेंगे फिलाल आज के लिए धन्यवाद शुक्रिया नमस्कार